पेट्रोल डीजल के दाम इन दिनों आसमान छू रहे हैं। आसमान छूती महंगाई के खिलाफ लगातार कांग्रेस के प्रदर्शन देखने को मिल रहे हैं। एक बार फिर कांग्रेस ने महंगाई को लेकर सरकार के खिलाफ हल्ला बोल प्रदर्शन किया, जिसकी तस्वीरें प्रदेश भर से अलग अलग जगहों से सामने आई। यह तस्वीरें अंबाला छावनी की है, जहां कांग्रेस ने महंगाई मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की। सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रही महिलाओं ने टिन बजाकर बढ़ती महंगाई को लेकर अपनी नाराजगी जाहिर की। कांग्रेसियों ने इस दौरान सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की, सरकार पर बढ़ती महंगाई को लेकर तंज भी कसे।
पेट्रोल, डीजल, गैस और खाने के तेल की और ज़रूरी चीज़ों की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं, उनके खिलाफ ये कांग्रेस का हल्ला बोल है। आम अगर हम रसोई की बात करें तो जो आम गृहिणी की एक रसोई है वो बजट काफ़ी बढ़ चुका है। उनको आज अपना घर और रोज़मर्रा की जो ज़रूरतें हैं वो पूरी करना बड़ा मुश्किल हो गया है। तो कांग्रेस पार्टी लगातार जिस प्रकार से आप देखते हैं कि जनता के हितों की जो हमेशा आवाज़ उठाते हैं महंगाई के खिलाफ, इनका आज हल्ला बोल है।
पूरे देश में महंगाई मुक्त भारत
कर कर सारी बातें सीधा पुकारते हैं, लेकिन आज तक दूसरे नेता पार्टी वालों के आगे आवाज नहीं है।
का नारा देकर पूरे देश में इस प्रकार से प्रदर्शन करने शुरू कर दिए गए, क्योंकि जनता बहुत परेशान है।
साथियों, डरते हैं, कोई ई डी से डरता है, कोई डरता है और ये डराते हैं। लेकिन ये कांग्रेस पार्टी है जो कड़ा होकर मुकाबला कर रही है।
कोरोना काल में पहले ही जो है जनता की आमदन घटी है, बेरोजगारी घट बढ़ी है, तो जनता चाहती है कि कोई उन्हें आराम मिलता, कोई महंगाई से उनका बचाव होता, लेकिन कहीं ना कहीं वो नहीं हो पाया।
आज आपके बीच में हमारे सारे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता बीच में आए हैं, हमारे कार्यकर्ता आए हैं। इसी चौक से इसी चौक से यही रास्ते थे जब अनिल विज जी कपड़े उतार कर निकल गए थे कि तेल बढ़ गया, तेल बढ़ गया।
वहीं करनाल में भी पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस की कीमतों में बढ़ोतरी के विरोध में कांग्रेस पार्टी की ओर से सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया गया। हालांकि कार्यकर्ताओं की प्रदर्शन के दौरान संख्या जरूर कम थी, लेकिन सभी कार्यकर्ताओं में एकजुटता नजर आई। कांग्रेस पार्टी बढ़ती महंगाई के मुद्दे को लेकर जहां सरकार को घेरने में लगी हुई थी, तो वहीं इस मुद्दे के जरिए कांग्रेस पार्टी अपनी खोई हुई जमीन को तलाशने के लिए जनता का ध्यान अपनी ओर फिर से आकर्षित करना चाहती है।
आज कांग्रेस का कार्यकर्ता कमर कस चुका है कि महंगाई के खिलाफ हमें ज़बरदस्त आंदोलन करना है, उसके ऊपर रूपरेखा तैयार कर रही है। आज कांग्रेस का कार्यकर्ता नहीं, आम जनता महंगाई से परेशान है। आप ये महसूस करते होंगे कि जिस समय चुनाव होता है उस समय महंगाई स्थिर हो जाती है, जैसे ही चुनाव खत्म होता है। और मुझे प्रवक्ता साहब की बहुत बड़ी बात लगी, ये चुनाव आयोग को इन्हें लिखना चाहिए कि हमेशा चुनाव धीरे धीरे करना चाहिए, जिससे कि भारतीय जनता पार्टी महंगाई को रोक सके।
भारतीय जनता पार्टी ने जो कार्य किया, जो bjp सरकार ने जनता के ऊपर महंगाई की मार डाली है, तो इससे आम जनता परेशान है। इससे इसने लेडीजों की रसोई पे भी वार किया है। जो तेल सरसों का सौ रुपये किलो था वो आज दो सौ रुपये किलो ले रहे हैं। जो दाल थी पचास रुपये किलो थी, आज वो डेढ़ सौ रुपये किलो हो रही है। हर चीज़ को लेकर चीनी बीस पच्चीस रुपये किलो थी, वो आज पचास साठ को क्रॉस कर रही है। मान लीजिए सिलेंडर था एक साढ़े तीन सौ रुपये का सिलेंडर जब था, तो जब congress पार्टी की सरकार थी तो जब bjp वालों ने प्रदर्शन किया था कपड़े उतार के कि महंगाई है, आज इतनी मतलब कि एक हज़ार पार कर चुका सिलेंडर, तो आज महंगाई नहीं है, आज इनको महंगाई नहीं दिख रही। मैं आम जनता की तरफ से सरकार से सवाल करना चाहती हूँ कि जनता को किस चीज़ की मार दे रहे हैं, जिनको जिनको बेचारों को politics से कुछ लेना देना ही नहीं।
मालूम होना चाहिए कि महंगाई का आसमान को छू रही है। ये bjp अपना डमडमा बजाकर महंगाई रोक लेते हैं और जब ये जीत जाते हैं इलेक्शनों में फिर ये गरीबों पर मार पचाते हैं और ये देश का बुरा हाल हो गया है, आम गरीब आदमी दुखी हो चुका है।
बढ़ती महंगाई विपक्ष के लिए बोलने का मुद्दा मिल गया है। फिलहाल आने वाले दिनों में पता चल जाएगा congress की ओर से किए जा रहे ऐसे प्रदर्शनों का उन्हें कितना फायदा मिलेगा और पार्टी कितनी मजबूत होती है। हिमांशु नारंग, करनाल, कमलप्रीत सभरवाल, अंबाला, Khabrain Abhi Tak.